आप सबी को मेरा सादर जय जिनन दवा मुख समाज का 22 वीडियो लेकर के मैं आपके बूइच पस्तित हूँ और ये जो वीडियो आज मैंने बनाया है ये बनाया है मैंने पतले लोगों के लिए बूख ना लगना ये आजकल बहुत common problem है जिसे लड़कियां हो गए ये 20-20 साल की है या जिसे लेडिज भी हैं बहुत सारी उनको भूख नहीं लगता उनको कुछ खाने का मन नहीं करता है तो जैसे लोग या जिसे छोटी बच्चे हैं 4-5 साल के, 6 साल के उनमें भी ये complaints बहुत आम रहती है कि ये कुछ भी नहीं खाता है तो ऐसे लोग जिनको भूख नहीं लगती है उनके लिए आपने क्या करना है सबसे पहले आपने जो काम करना है वो है digestion के लिए 2-3 organs जो हैं वो बहुत ज़्यादा responsible है आपकी भूख की ना लगने के लिए उनमें सबसे पहला है आपका stomach दूसरा है आपका liver और तीसरा है आपकी intestine तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ये तीनो organs कांग कांग पे है ये सारा हिस्सा जो है आपके stomach का है इस हिस्से पर आपने daily pressure देना है ये stomach का है इसके बाद में ये वाला जिल्सरा है ये आपके liver का है हर finger में तो यहाँ पे आप seed लगा करके daily pressure दीजिए ये liver ये stomach और तीसरा है आपकी intestine small intestine उसकी absorption अच्छी होगी तो आपको अपने आपी बूख लगेगा तो इन तीनों organs पे आपने क्या करना है जैसे इस पे आपने इस तरीके का pressure देना है आप चाहें तो seed भी लगा सकते हैं और आप चाहें तो इसी pressure को इस finger पे भी दे सकते हैं किसी भी एक finger पे बिल्कुल ये जो last वाला joint है उसके center में आप यहां पे stomach के लिए pressure दे सकते हैं liver के लिए यहां पे ये ये सारा हिस्सा इन चारों में से एक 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 दिन आपने चारों finger पे गोम जाना अगले दिन फिर इन चारों पे गोम जाना है ये आपका liver है यहां पे इन सारी fingers में तो इस पे pressure दीजिए और छोटी आद के लिए आपने यहां पे pressure देना है तो ये pressure अगर आप regular basis पे देते हैं तो उससे ये जो आपके digestive organs हैं ये हरकत में आएंगे और आपका metabolism थोड़ा fast होगा और आपको proper भूख लगने लगेगा color therapy की जहां तक बात करें तो आपने क्या करना है ऐसा yellow pen market में मिलता है तो सबसे पहले हमने stomach की energy को बढ़ाना है तो ये एक yellow color का line आपने यहां से खीचना शुरू करना है इस तरीके से nail तक आना है yellow line नीचे से लेके उपर तक ये आपने daily खीचना है दूसरा काम आपने करना है liver का बहुत ज़्यादा involvement रहता है तो liver के लिए एक line आपने उपर से लेके नीचे तक खीचना है ये भी daily खीचना है दसनी तर और तीसरा line आपने खीचना है small intestine के लिए छोटी आथ के लिए ताकि absorption बढ़ सके तो ये line भी आपने ये first finger की corner से शुरू करना है और नीचे तक आना है अगर ये तीनों line आप 10 दिन तक खीच देते हैं तो निश्चित रूप से आपका जो book है वो बहुत तेजी से बढ़ने लगेगा बहुत बहुत धन्यवाद आपको इन वीडियोस को देखने के लिए